Hello and welcome back to my channel Cookified with Rani में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी dum aloo ki recipe. मैंने लिए हैं यहाँ पर कच्चे आलू। ये आलू ना ज़्यादा छोटे हैं और ना ज़्यादा बड़े हैं, मीडियम साइज़ के हैं। इन आलू को ना मैंने अभी धोया नहीं है, मैं छीलने के बाद ही इन्हें धोऊंगी। तो एक भगोने में मैंने पानी डाल रखा है। मैं आलूओं को ना छील छील कर जो भगोने में पानी है उसके अंदर डाल दूंगी। और आपको ना सब्जी बनानी है और अगर आपका मन dum aloo बनाने का कर रहा है लेकिन आपके पास छोटे आलू नहीं है, बड़े आलू हैं, तो आप ना इनसे थोड़े से बड़े आलू ले सकते हैं। ज़्यादा बड़े आलू ना मत ले लीजिएगा, नहीं तो वो ना dum aloo की जगह बम आलू हो जाएंगे। जैसे फलों में आम राजा होता है, वैसे ही सब्जियों में भी आलू राजा होता है। तो आलू का ना एक अलग ही स्वाद है। आलू की सब्जी तो सभी को बहुत पसंद आती है और ये dum aloo की sabji ना मैं गारंटी से कह रही हूँ कि आप एक रोटी ज़्यादा ही खाओगे, क्योंकि ये इतनी टेस्टी बनती है ना। सारे आलू छिल चुके हैं, अब इसे साफ पानी से हम धो लेंगे। मैंने ना यहाँ पर सारे आलू धो लिए हैं। अब आलूओं के अंदर हमें छेद करना है। मैंने लिया है यहाँ पर चाकू और इस तरह से हमें आलू के अंदर छेद करना है ताकि जो हम ग्रेवी बनाएंगे वो आलूओं के अंदर तक जाएगी। आप आलू के अंदर ना जो कांटे वाली जो चम्मच होती है ना, आप उससे भी छेद कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगी सबसे ज़्यादा जो इजी है ना वो चाकू से ही है। तो आप छेद इसके अंदर चाकू से ही करें। सारे आलूओं के अंदर मैंने छेद कर दिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे और फ्राई करने के लिए मैंने गैस पर रखी है कढ़ाई और इसके अंदर मैं डाल दूंगी सरसों का तेल। सरसों के तेल की जगह रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो तेल हमने कढ़ाई के अंदर डाला है उसको अच्छे से गर्म हो जाने देते हैं और उसका कच्चापन निकल जाने देते हैं। अगर आपने आलू इसके अंदर ऐसे ही फ्राई कर दिए ना तो कच्चे तेल की महक भी आती रहेगी और स्वाद भी अच्छा नहीं आएगा। आराम से इसका धुआं निकल जाने दीजिए, कच्चापन निकल जाने दीजिए, उसके बाद ही हम आलूओं को फ्राई करेंगे। तेल का कच्चापन निकल चुका है। अब एक एक करके हम सारे आलूओं को तेल में डाल देंगे और फ्राई कर लेंगे। अगर आपको जल्दी है सब्जी बनाने की तो आप रिफाइंड ऑयल में भी आलूओं को फ्राई कर सकते हैं। आलूओं को ना हम इसके अंदर लो मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। अगर आप लो पे भी करते हो ना तो भी अच्छे से आलू फ्राई हो जाएंगे, लेकिन हाई पे बिल्कुल भी मत करना। हाई पे पता है क्या होगा, बाहर से तो आपके आलू ब्राउन हो जाएंगे, पक जाएंगे, लेकिन अंदर से वो कच्चे रह जाएंगे। मैं आलूओं को लो फ्लेम पर ही फ्राई करूंगी और उसके ऊपर एक ढककर रख दूंगी प्लेट। अगर आपको इसके ऊपर प्लेट ढककर फ्राई नहीं करने हैं आलू तो मत कीजिए, बिना प्लेट ढके भी आप आलू को फ्राई कर सकते हैं। और आलूओं को ना हमें पूरा फ्राई नहीं करना है, सिर्फ हमें 80% तक आलू को फ्राई करना है। बाकी का जो 20% बचा है वो हम जब ग्रेवी बनाएंगे ना तब उसके अंदर पकाएंगे उसे। आपने इसको ज़्यादा फ्राई कर दिए, पका दिए ना, तो जब आप इसको ग्रेवी में डालोगे ना तो उसमें फूट जाएंगे वो। तो आप कुछ भी बना लो, लेकिन आलू की जो डिमांड है ना वो तो होती ही है। चाहे आप आलू मटर बना लो, आलू का पराठा बना लो, आलू जीरा बना लो, आलू सूखे बना लो, या फिर ग्रेवी वाले आलू बना लो। आलू की ही इतनी सारी सब्जियां हैं तो वो तो मैं आपको अभी नहीं गिनवा सकती, लेकिन आप मेरी सब्जियों की रेसिपी को ज़रूर देखना, तब आपको पता चलेगा कि आलू की कितनी सारी सब्जियां हैं। आलूओं को हमने 80% तक फ्राई कर लिया है। अब कढ़ाई से इन्हें बाहर निकाल लेते हैं और एक प्लेट में रख देते हैं।
सारे आलू फ्राई हो चुके हैं तो अब हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर लिया है प्याज, अदरक और लहसुन। अदरक को अभी साइड रखते हैं और इस प्याज को ना मैं ना सबसे लास्ट में ही काटूँ, क्योंकि आँसू पता है बहुत आते हैं। बचा कौन? लहसुन। तो लहसुन को सबसे पहले मैं छीलूँगी। सारे लहसुन छील चुके हैं, अब मैं छील लूँगी अदरक को। अदरक भी हमने छील ली है और जो इसका छिलका है ना उसको फेंक मत देना, जब आप चाय बनाओगे ना तो उसको कूट कर उसमें डाल देना। बारी है आँसू निकलने की, मतलब प्याज छीलने की, तो प्याज को भी छील लेते हैं। आप प्याज को कैसे भी काट सकते हैं, छोटा मोटा बड़ा। अब आप सोच रहे होंगे कि इतने बड़े बड़े प्याज ग्रेवी में डालेंगे, अरे नहीं, इसको हम पहले फ्राई करेंगे। तो प्याज को ना मैं सबसे पहले धो लूँगी। जिस कढ़ाई में हमने आलू फ्राई करे थे उसमें तेल बच गया है, तो उसी के अंदर हम डाल देंगे प्याज, लहसुन, अदरक का टुकड़ा। इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन्हें भी हल्का हल्का फ्राई कर लेंगे। अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी दो लाल मिर्च, मतलब जो सूखी वाली होती है ना वो वाली, और ये पता है तेज़ भी बहुत होती है। सभी चीज़ें डालकर हमें इन्हें फ्राई करना है। हल्का हम ना इसका कच्चापन निकाल देंगे, थोड़ा सा लाइट ब्राउन हो जाने देंगे, उसके बाद ही हम इसे पीसेंगे। इसके अंदर डालेंगे टमाटर भी। मैंने लिए हैं यहाँ पर दो टमाटर और इसे मैंने धो लिया है। अब इन्हें छोटे टुकड़ों में हम काट लेंगे। टमाटर को ज़्यादा बड़े रखोगे ना तो वो जल्दी नहीं गलेंगे। टमाटर भी हमने काट लिए हैं, तो अब टमाटर को भी हम प्याज के साथ ही भून लेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अरे एक चीज़ तो मैं आपको बताना ही भूल गई, बता दूं कि मैंने ना यहाँ पर एक प्याज लिया था जो कि बड़ा था, दो प्याज का वो एक प्याज था, तो आप ना दो छोटे-छोटे प्याज ले सकते हैं। टमाटर ना गलना शुरू हो चुके हैं, ये देखिए। अब एक मिनट के लिए मैं इसको और भूनूंगी, उसके बाद गैस बंद कर दूंगी। सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं। अब इसे एक कटोरी में मैं निकाल लूँगी और ठंडा हो जाने देंगे, उसके बाद ही हम इसे पीसेंगे। तो उसी कढ़ाई के अंदर हम डाल देंगे सरसों का तेल और इसका कच्चापन भी निकल जाने देंगे। तो प्याज टमाटर ठंडे हो चुके हैं, इसे पीस लेंगे। तो मैंने लिया है यहाँ पर मिक्सर का जार और प्याज टमाटर को इसके अंदर डालकर हम पीस लेंगे। इसके अंदर ना हम पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी के ही हम इसे पीसेंगे। देखिए ये पीसकर तैयार हो चुका है और तेल का कच्चापन भी निकल चुका है। तो मैंने यहाँ पर ली है लौंग, काली मिर्च, जीरा, तेज पत्ता और दालचीनी और बड़ी इलायची। तो तेल का कच्चापन निकल चुका है, तो सारे मसालों को हम इसी के अंदर डाल देंगे और जब ये भुन जाएगा तो जो अभी हमने मसाला पीसा है वो उसके अंदर डाल देंगे। मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, तो अब इसके अंदर डाल देंगे जो भी हमने टमाटर और प्याज को पीसा है ना वो डाल देंगे और अच्छे से चला देंगे। इसके अंदर हमें अभी पानी नहीं डालना है, मसाले को हमें अच्छे से भूनना है, उसके बाद ही हम इसके अंदर पानी डालेंगे। अगर आपको कुछ ना समझ में आए कि आज सब्जी में क्या बनाएं, तो आलू तो सभी के घर में होते हैं, तो आप ये dam aloo ki sabji को बना सकते हैं।
आलू से बनने वाली हर सब्ज़ी सभी को बहुत पसंद आती है और आलू तो बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। आप कोई भी आलू वाली सब्ज़ी बना लो, उसमें से बच्चे आलू निकाल ही लेंगे। तो ये आलू की सब्ज़ी तो बच्चे खुशी खुशी खाएँगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर डालूँगी धनिया पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च। लाल मिर्च ना मैंने यहाँ पर देगी मिर्च ली है। हम पहले वो दो लाल मिर्च भी डाल चुके हैं, तो उसी हिसाब से आप इसके अंदर लाल मिर्च डालना। और अब डाल देंगे आमचूर का पाउडर और हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वो जो दो लाल मिर्च हमने डाली थी ना, वो बहुत ज़्यादा तीखी वाली है। तो आपके घर में कैसी मिर्च खाई जाती है, कम या ज़्यादा, उसी हिसाब से आप इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर डालें। मेरे यहाँ तो कम खाई जाती है, इसलिए मैंने बहुत कम डाली है। इस मिक्सी में अभी हमने मसाला पीसा था, उसके अंदर ना लगा रह गया था, उसको भी वेस्ट हम क्यों जाने दें। तो इसके अंदर मैंने डाला है थोड़ा सा पानी और इतना मसाला तो इसके अंदर ही निकल गया है। मसाले को हम भुनने देते हैं, तो इसके ऊपर मैं ढक कर रख दूंगी एक प्लेट। प्लेट हटाकर हम मसाले को चला देते हैं और मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी पानी। अभी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक गिलास पानी। पानी डालकर ना मैं एक बार मसाले को चला दूंगी और चेक कर लूँगी कि पानी कम तो नहीं है। अगर कम है तभी मैं इसके अंदर और पानी डालूंगी। तो मुझे ना ये कम लग रहा है, तो आधा गिलास पानी मैं इसके अंदर और ऐड कर दूंगी। अब डालेंगे इसके अंदर हम नमक। नमक मैं इसके अंदर डाल रही हूँ आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा। आप नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। एक करके जो भी हमने आलू फ्राई करे थे वो इसके अंदर डाल देंगे। कढ़ाई के ऊपर मैं रख दूंगी एक प्लेट और लो फ्लेम पर ही मैं इसे पकने दूंगी। आपको ग्रेवी कैसी पसंद है आप वैसी रख सकते हैं। गाढ़ी पसंद है तो आप गाढ़ी रखिए, अगर पतली पसंद है तो आप पतली रखिए। बीच में आप प्लेट हटाकर चेक भी करते रहिए। तो अब मैं आलू को चला देती हूँ यहाँ पर और ये देखिए, ये ना भी मेरे को थोड़ी सी पतली लग रही है, तो इसको थोड़ा सा मैं और पकाऊंगी। तो इसके ऊपर मैं दोबारा से प्लेट ढककर रख दूंगी। मैं दोबारा से प्लेट हटाकर चेक कर लूँगी कि अब हमारी सब्जी के क्या हाल है। और ये देखिए, मुझे तो मस्त हाल लग रहे हैं सब्जी के, जैसी मुझे सब्जी चाहिए थी ये तो बिल्कुल वैसी लग रही है। ये जो ग्रेवी है ना, मुझे ना ज़्यादा पतली चाहिए थी और ना ज़्यादा गाढ़ी। और मैं ना आपको दूसरी चम्मच से दिखाती हूँ क्योंकि इससे तो ग्रेवी आएगी भी नहीं। और ये देखिए, ऐसी ग्रेवी मुझे चाहिए थी। ग्रेवी तो हमारी तैयार है जैसे हमें चाहिए थी। तो एक बार हम ना आलू को भी चेक कर लेते हैं कि आलू पके हैं या नहीं। मैं आपको यहाँ तोड़कर दिखाती हूँ चम्मच से। और ये देखिए, आलू भी कितने अच्छे से पक चुके हैं। dum aloo ki sabji बनकर तैयार हो चुकी है। इसे मैं निकाल लूँगी एक बर्तन में।
तो दम आलू का जायकेदार स्वाद आप भी लीजिए। और यह सब्जी ना मैंने खास आपके लिए बनाई है, क्योंकि मेरे से बोला जाता है कि आप सब्जी भी बनाइए, सब्जी भी बनाइए। तो ये लीजिए, मैंने सब्जी बना दी है। तो आप भी ना इसे ज़रूर ट्राई करना और जब आप इसे ट्राई करोगे ना तो इसकी फ़ोटो तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करना मेरे इंस्टाग्राम पर। आप सब्जी को पराठा या रोटी के साथ गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। सब्जी को मैं गार्निश कर दूंगी हरे धनिया की पत्तियों से। और ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है ना, सुंदर ही नहीं खाने में भी बहुत टेस्टी है।
अब आप इस।
गर्मा गर्म सी सब्जी का मज़ा लीजिए। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मैं आपको मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, मुझे ऐसे ही प्यार करते रहिए। Take care, bye bye.